नमस्कार दोस्तों, प्राउड इंडिया के ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक स्वामी भक्त घोड़े की कहानी सुनाने जा रही हूँ। आपने महाराणा प्रताप जी का चेतक घोड़े की कहानी तो हमेशा सुनी ही होगी, लेकिन आज मैं आपको चेतक के अलावा एक शुभ्रक नाम के घोड़े की कहानी सुनाने जा रही हूँ। ये शुभ्रक घोड़ा कौन था, कहाँ का था और किसका था, चलिए सुनते हैं कहानी। तो दोस्तों, शुभ्रक नामक घोड़े का इतिहास राजस्थान के मेवाड़ राज्य से है। इस समय मेवाड़ में राणा करण सिंह का राज था और करण सिंह के घोड़े का नाम था शुभ्रक। बहुत ही सुंदर, मज़बूत और तेज रफ्तार के लिए शुभ्रक जाना जाता था। मोहम्मद गौरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक की नज़र इस घोड़े पर पड़ी तो उसने मन में उसको अपने राज्य को बढ़ने की लालसा के साथ कुतुबुद्दीन ने मेवाड़ पर आक्रमण कर दिया। भीषण युद्ध में मेवाड़ की सेना ने पराजय स्वीकार कर ली। करण सिंह को बंदी बना लिया गया। बंदी बनाकर उनको अपने साथ लाहौर ले गया। साथ ही राजकुमार करण सिंह के घोड़े शुभ्रक को भी लेकर गया। इस चमकदार घोड़े ने कुतुबुद्दीन का मन मोह लिया। कुतुबुद्दीन को यह घोड़ा हद से ज़्यादा पसंद आया और मन ही मन बहुत ज़्यादा खुश था। जीत से ज़्यादा खुशी शुभ्रक घोड़े को पाने की उसको हो रही थी। राजकुमार करण सिंह को जेल में कैद कर रखा था। एक दिन करण सिंह ने मौका देखा और यहाँ से भागने की सोची ताकि जल्द से जल्द मेवाड़ पहुँचा जा सके। जैसे ही राजा करण सिंह वहाँ से निकले, कुछ सैनिकों ने उनको देख लिया और उनको दोबारा से पकड़कर जेल में डाल दिया। जब इस बात को लाहौर के शासक कुतुबुद्दीन ऐबक को पता चला तो उन्होंने सेनापति को आदेश दिया कि कल सुबह करण सिंह को उनके सामने पेश किया जाए। अगले दिन जब उनको बादशाह के सामने पेश किया तो कुतुबुद्दीन ने आदेश दिया कि इसकी गर्दन को धड़ से अलग कर दिया जाए और उससे हम पोलो का खेल खेलेंगे। कुतुबुद्दीन शुभ्रक पर सवार होकर वहाँ पहुँचा। जब उनको पोलो खेलने प्रांगण में बंदी बनाकर लाया गया तो शुभ्रक ने अपने स्वामी करण सिंह को पहचान लिया और ज़ोर ज़ोर से हिनहिनाने लगा। वह घोड़ा इतने तेज गति से हाथ पैर फेंकने लगा और बेकाबू हो गया। शुभ्रक घोड़े के ऊपर सवार कुतुबुद्दीन धड़ाम से नीचे गिर पड़ा। जैसे ही वह नीचे गिरा, घोड़े ने अपने दोनों पैरों से उनके ऊपर प्रहार कर दिया। शुभ्रक के प्राण घातक हमले से कुतुबुद्दीन ऐबक ने दम तोड़ दिया।
स्वामी भक्त शुभ्र घोड़ा दौड़कर अपने स्वामी करण सिंह के पास पहुँचा और उनको तेज रफ्तार के साथ उदयपुर महल पहुँचा दिया। जैसे ही राजा करण सिंह घोड़े से नीचे उतरे और उन्होंने अपने घोड़े पर हाथ फेरा तो उसके प्राण जा चुके थे। राजा करण सिंह को बहुत दुख हुआ। उस घोड़े को उसी महल के सामने दफनाया गया, जहाँ पर आज भी शुभ्र घोड़े की समाधि बनी हुई है। तो दोस्तों, ये थी एक स्वामी भक्त शुभ्र घोड़े की कहानी। भारत के इतिहास से संबंधित हर एक पहलू अपने आप में अद्भुत है। कितना महान रहा होगा इतिहास। इस बात का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सिर्फ़ इंसान ही नहीं, बल्कि उनके पाले हुए जानवर तक शौर्य और स्वामी भक्ति का पाठ पढ़ाते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरी ये कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों समय समय पर आपको मैं इतिहास के अनछुए पहलुओं की जानकारी देती रहूँगी, जिनके बारे में आपको बहुत कम पता हो।